Hey guys, is Neeraj and watching Qtricks. Qtricks के YouTube channel Qtricks 2.0 पे आपका स्वागत है और आज है डे 53 uttarakhand deled प्रवेश परीक्षा 2024 की हम तैयारी कर रहे हैं, उसका आज 53rd day है, यानी 52 क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक उन क्लासेस को नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। मैं रेगुलर देख रहा था कि कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि सर रेगुलर क्लासेस करवाइए, है ना, क्लास वाइज करवाइए, और कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर नोटिफिकेशन कब आएगा। तो इन सब के जो डाउट्स हैं वो मैं पहले से क्लियर कर दे रहा हूँ दोबारा से। सबसे पहले तो आप लोगों को जो बेसिक्स है, बेसिक्स आपको पढ़ना चाहिए, मैथ्स का बेसिक। अगर आपको स्पेशल मैथ्स से पढ़नी है तो मैथ्स का बेसिक आपको पढ़ना चाहिए। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है सारे टॉपिक्स का, उन टॉपिक्स को एक बार पढ़ लो, ठीक है। क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद आपको बेसिक पढ़ने का टाइम नहीं मिलेगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद रेगुलर जो है हमारी लाइव क्लासेस चलेंगी, मैथ्स की भी चलेगी, टीचिंग एप्टीट्यूड की भी चलेगी, जीके की भी चलेगी और रीजनिंग की भी चलेगी। चारों ही सेक्शन की लाइव क्लासेज आपको Qtricks 2.0 के यूट्यूब चैनल पे free of cost with complete syllabus, कोई चार्ज नहीं, ठीक है, इसकी क्लासेस आपको मिलने वाली हैं, ठीक। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि सबसे पहले तो notification last year October last तक आ गया था, देखो इस बार कब आता है। उम्मीद तो यही कर रहे हैं कि अक्टूबर में आ जाएगा, और जितना आपको पता है, हो सकता है हमें थोड़ा सा बेटर पता हो कि थोड़ा सा लिंक्स हैं उनसे तो ये पता चल जाता है कि हाँ आ जा रहा है, आने वाला है, तो देखो कब तक आता है। और आज है फिफ्टी थर्ड डे, यानी previous year question paper की 52 क्लासेस हो चुकी हैं। अभी जो previous year question paper है इनको भी ध्यान से करते रहिए। कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं जो किसी टॉपिक से रिलेट नहीं करते हैं, वो क्वेश्चंस आपको नॉर्मली करने चाहिए क्योंकि उनका मेथड आपको नॉर्मली याद रखना चाहिए, ठीक है। हमेशा टॉपिक वाइज भी नहीं पढ़ोगे और हमेशा इनरेगुलर भी नहीं पढ़ोगे। तो अभी हम previous year question कर रहे हैं, इससे आपको ये आइडिया आ जाएगा कि previous year question से ये आइडिया आ जाएगा कि क्या क्या एग्जाम में आने वाला है और क्या क्या आपका वीक पॉइंट है। तो जो वीक पॉइंट है उसके अकॉर्डिंगली फिर आप आगे जाके तैयारी करोगे। इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि पहले जो है हम previous year questions चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन रोज कराएंगे और जब नोटिफिकेशन आएगा तो रेगुलर लाइव क्लास के थ्रू पढ़ाएंगे बच्चे, ठीक है। तो चलिए, तो फिर से स्वागत है आपका Qtricks 2.0 पे। मैं हूं Neeraj, X N academy plus educator, और इस समय Qtricks के जो हमारी ऐप है उस पर बैंकिंग एग्जाम को मैं पढ़ाता हूँ। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। और अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले साथ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, दो संख्याओं का लौसा उनके मौसा का दस गुना है, यदि लौसा व मौसा का योग एक सौ तिहत्तर है, यदि उनमें एक संख्या अस्सी है तो दूसरी संख्या क्या होगी, ठीक है। अगर इंग्लिश में इस क्वेश्चन को हम बात करें तो इंग्लिश में इसको इस तरीके से बोलेंगे कि the H C F of H C F is ten times then the L C M of two numbers, ठीक है, and the sum of the L C M and H C F is one seventy six, then One of the number is 80 then what will the second number. देखो मैथ्स में ना हमेशा आपको ये देखना है कि हमारी पॉसिबिलिटी क्या है, हम क्या क्या कर सकते हैं। मैथ्स बहुत आसान है, आप चाहे किसी भी बैकग्राउंड के हैं, मैथ्स बहुत ईजी कर सकते हैं आप, बस आपको ये सोचना है कि हम क्या कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे सामने जो क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंगली हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। लॉसा का मतलब होता है एलसीएम, क्या होता है एलसीएम, और मौसा का मतलब होता है एचसीएफ, ठीक है। क्या बोला गया कि दो संख्याओं का लॉसा उनके मौसा का दस गुना है, तो ये तो हमको पता है कि जो एलसीएम होता है वो हमेशा एचसीएफ से मोस्ट ऑफ द केस में ज़्यादा होता है। तो वही यहाँ पे बोला हुआ है, अगर एचसीएफ एक्स है तो जो एलसीएम होगा वो दस गुना है, यानी एलसीएम टेन एक्स हो जाएगा। इतना अंडरस्टूड है। आगे बोला गया है कि लॉसा और मौसा का योग एक सौ छिहत्तर है, यानी इन दोनों का एडिशन वन सेवेंटी सिक्स है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि एलसीएम यानी टेन एक्स प्लस एचसीएफ यानी एक्स, और इसकी जो वैल्यू है वो वन सेवेंटी सिक्स है। तो टेन एक्स प्लस एक्स हो जाएगा eleven x is equals to one seventy six, तो एक्स इज इक्वल्स टू हो जाएगा वन सेवेंटी सिक्स अपॉन इलेवन, ठीक है, ये हो गया। तो यानी ये वाली वैल्यू हो जाएगी इलेवन सिक्स ज़ा, नहीं सॉरी इलेवन वन ज़ा इलेवन और छः इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, यानी एक्स की वैल्यू सिक्सटीन आ गई। तो अगर एक्स की वैल्यू सिक्सटीन है तो जो हमारा एलसीएम होगा वो हो जाएगा कितना, वन सिक्सटी, और जो एचसीएफ होगा वो तो हमारा सिक्सटीन ही रहेगा, ठीक है। अब आपसे इतना क्लियर हो गया। अब इसके बाद आपसे बोला गया है कि उनमें एक संख्या अस्सी है तो दूसरी संख्या क्या होगी। अब ये फॉर्मूला मैं पहले भी कई बार डिस्कस कर चुका हूँ। एक फॉर्मूला होता है किसी भी दो नंबर का एचसीएफ और उसका एलसीएम को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो जो रिजल्ट हमें मिलता है वो मिलता है क्या, उन दोनों का प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, यानी दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन, दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन जो है वो उन दोनों के एचसीएफ एलसीएम के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है, ठीक है। तो एचसीएफ कितना है सिक्सटीन, एलसीएम कितना है वन सिक्सटी, और दोनों नंबर का प्रोडक्ट मतलब प्रोडक्ट एक नंबर एट्टी हो गया, दूसरे नंबर को क्योंकि आप एक्स ऑलरेडी कुछ मान चुके हो तो आप यहाँ पे एक्स एज्यूम कर सकते हो, क्योंकि आपको कहीं शो तो करना नहीं है, आपको आंसर से मतलब है। मानने के लिए मान लो एक्स ही मान लो, तो इस एक्स की वैल्यू निकालोगे तो हो जाएगा sixteen into one sixty upon eighty, sixteen five ज़ा एटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, यानी जो हमारा आंसर होगा वो होगा थर्टी टू, यानी जो दूसरी संख्या है वो हो जाएगी बत्तीस। तो उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे कोई डाउट है तो किसी भी क्वेश्चन में, आप चाहे आज की क्लास देख रहे हो या पुरानी क्लासेस देख रहे हो या इन फ्यूचर आप क्लासेस देखोगे, किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि सर क्वेश्चन नंबर इसमें दिक्कत है, या हो सकता है कि क्वेश्चन नंबर इसमें प्रॉब्लम है, या सर आपकी गलती हो सकती है, कुछ भी एनीथिंग, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए। जब तक बताएंगे नहीं तब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, ठीक है। तो चलो देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तो जो अगला हमारा आज का क्वेश्चन है वो है, यदि under root of one plus under root x is equal to three हो तो एक्स का मान क्या होगा। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अब ये question square and square root का क्वेश्चन है। जब मैं आपको स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट पढ़ाऊंगा तो कोई ज़रूरी नहीं कि ऐसा क्वेश्चन आएगा, वहाँ पे तो हम बेसिक डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे भी आप पढ़ते हुए चलिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा, एक मिनट, तो क्वेश्चन है आपका under root of one plus root x is equal to three. तो ये वाला जो अंडर रूट है जब इक्वल के इधर जाएगा तो ये हो जाएगा one plus under root x is equal to three का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा one plus under root x is equal to three three ज़ा नाइन। ये स्क्वायर कैसा आया, ये जो बड़ा वाला अंडर रूट है जब इक्वल के इधर जाएगा तो स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है, नाइन। फिर वन इधर प्लस में है तो वन को इधर लेके जाइए, यानी अंडर रूट एक्स की वैल्यू हो जाएगी नाइन प्लस वन, यानी एक्स की जो वैल्यू हो जाएगी नाइन प्लस वन टेन हो जाएगा। ये अंडर रूट भी जब इधर आएगा तो स्क्वायर बन जाएगा, यानी जो एक्स की वैल्यू हो जाएगी वो हमारी हो जाएगी टेन का square. Okay sorry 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 थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ पे, देखो यहाँ से यहाँ पे ध्यान देना, थोड़ी सी गलती हो गई क्योंकि वन यहाँ पे प्लस का है तो जब इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, नाइन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। ये वाला जो वन है ये प्लस का है ना, तो प्लस जब इक्वल के इधर जाएगा तो माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है। तो नाइन माइनस वन हो गया तो ये हो जाएगा एट का स्क्वायर, यानी एट का स्क्वायर आंसर क्या हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा। तो जैसे आप अगर बायो बैकग्राउंड के हैं, आर्ट बैकग्राउंड के, तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर अंडर रूट है और वो इक्वल के इधर चला जाएगा तो वो स्क्वायर बन जाता है, ठीक है। हालांकि ये सब चीज़ें हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे, कब पढ़ेंगे, जब हम लोग का नोटिफिकेशन आ जाएगा तब हम चैप्टर वाइज भी पढ़ेंगे चीज़ों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है संख्या 69 के लिए रोमन संख्या क्या होगी। अब देखो हर साल रोमन नंबर का एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो रोमन नंबर के लिए भी हम लोग एक, एक पूरी क्लास पढ़ेंगे, है ना। तो रोमन नंबर का एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो 69 आपसे पूछा गया, क्या पूछा गया कि 69 को रोमन में कैसे लिखा जाएगा। तो देखो तो 69, तो हम हमें तीन चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करनी। पहले तो जो आपका 50 होता है उसको हम कहते हैं रोमन में एल। अब ये याद रख लेना आप कि भाई 50 को एल कहते हैं, ठीक है, समझ में आया। और जो 10 होता है, 10 को हम कहते हैं एक्स, ठीक है। और जो हमारा 9 होता है, 9 को हम कहते हैं आई और एक्स, ठीक है, आई और। तो अब 69 को हम कैसे लिख सकते हैं, 50 प्लस 10 और प्लस 9। तो 50 को कहते हैं एल, 10 को कहते हैं एक्स और 9 को कहते हैं आई एक्स। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिख रहा होगा, एल एक्स आई एक्स जो है यहाँ पे आपका आंसर होगा। अब जब हम रोमन नंबर के उसको पढ़ेंगे, देखो अभी भी मैं चाहूँ तो शुरू कर सकता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अभी नोटिफिकेशन आया नहीं है, तो हमें जो आप स्टूडेंट्स हो, बहुत कम लोग, अभी व्यूज़ भी बहुत कम आ रहे हैं क्योंकि अभी अभी हमने शुरू किया है। जब थोड़े से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो जाएंगे, सबको फायदा होना चाहिए ना, सबको नुकसान नहीं होना चाहिए, इसीलिए हम आराम से शुरू करेंगे। तो आंसर हो गया हमारा एल एक्स आई एक्स, क्योंकि 50 को हम एल कहते हैं, 10 को हम एक्स कहते हैं और 9 को हम 9 कहते हैं। तो इसकी भी प्रॉपर क्लास लेंगे हम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन, अभी क्वेश्चन कई बार कराया, अच्छा नहीं ये अलग है। वर्ष 2016 में किसी नगर की जनसंख्या 17.3 मिलियन थी, ठीक है, 17.3 मिलियन थी। यह जनसंख्या निम्न के बराबर होगी, यह जनसंख्या निम्न के बराबर होगी।
अच्छा ओके, ठीक है, निम्न के बराबर होगी। तो आपको मिलियन को नॉर्मल इंडियन सिस्टम में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो 17.3 मिलियन है तो इसका मतलब हो जाएगा 1 मिलियन में कितने होते हैं, 1 मिलियन में होते हैं 10 लाख, 10, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। तो ये 10 लाख हो गए, 10 लाख, 1 मिलियन में 10 लाख होते हैं, तो सिंपली 17.3 मिलियन में कितना हो जाएगा, 1 0 0 0 0 0 0 इंटू 17.3, ठीक है। तो 17.3 से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं हम, 173 लिखिए, उसके बाद कितने जीरो हैं, 2 4 6 जीरो लगा दीजिए, 1 2 3 4 5 6 0 लगा दीजिए, और डेसिमल यहाँ पे था तो डेसिमल यहाँ लगा दीजिए, यानी 173 के पास जो 5 जीरो वाला है वही आपका आंसर होगा, और वो मुझे दिख रहा है 2 4 5, ये वाला ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो गया, ठीक है, 1 7 3 0 0 0 0 0, ठीक है, ठीक हो गया, समझ में आ गया ना। तो ये क्वेश्चन भी ऐसे करना था। देखो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन हैं, इतने सिंपल क्वेश्चन है कि 10-12 मिनट में हमारी क्लास खत्म हो जाती है, लेकिन क्वेश्चन को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, किसी भी एग्जाम के लिए एक स्मार्ट स्टडी करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से। एक टंकी की धारिता तीन बट्टे पाँच भाग की धारिता 1800 लीटर है, धारिता का मतलब जो उसकी कैपेसिटी है उसके आधे भाग की धारिता क्या होगी, है ना। तो ये तो यूनिटरी मेथड का क्वेश्चन हो गया सिंपल, है ना। यानी थ्री बाई फाइव पार्ट की जो वैल्यू है वो आपकी 1800 लीटर हो गई, ठीक हो गया। आधे भाग की धारिता क्या होगी, तो आपको एक बट्टे दो भाग की निकालनी है, तो तीन बट्टे पाँच पार्ट की 1800 है, तो वन पार्ट की कितनी हो जाएगी, वन पार्ट की हो जाएगी 1800 अपॉन थ्री अपॉन फाइव, है ना, अपॉन थ्री अपॉन फाइव यानी अपॉन थ्री इंटू फाइव ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद आपको आधे भाग की यानी एक बट्टे दो पार्ट की धारिता निकालनी है, तो एक बट्टे दो पार्ट की जो धारिता होगी वो होगी अट्ठारह सौ बट्टा तीन गुणा पाँच और एक बट्टा दो यानी इंटू वन बाई, ठीक है, थ्री सिक्स एटीन जीरो जीरो, दो तिया छः तीन सौ और पाँच तिया पंद्रह, यानी फिफ्टीन हंड्रेड लीटर जो है आधे भाग की हमारी धारिता हो जाएगी, ठीक है। इतना क्लियर है सभी को, मुझे लगता नहीं कोई दिक्कत होनी चाहिए। मेरे पीछे छुप गया है क्या? ओके, ओके, थोड़ा सा मैंने ध्यान नहीं दिया, एक मिनट, हाँ, फिफ्टीन हंड्रेड लीटर जो है हो गया, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो। तो आज की क्लास में हम लोगों ने 5 क्वेश्चन किए, बहुत कम कम ही क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करा रहा हूँ। आप इन क्वेश्चंस को रिवाइज भी करते रहिए, वीडियो को देखिए, पॉज करिए, सॉल्व करिए और फिर सोल्यूशन देखिए, ठीक है, तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपकी आज की क्लास अच्छी रही होगी। 10 मिनट की क्लास थी, बहुत लंबी क्लास मैं नहीं ले रहा हूँ फिलहाल, जिससे कि आपको भी बर्डन फील ना हो, क्योंकि देखो जो लोग अभी जुड़ रहे हो, 53 क्लासेस हो चुकी हैं, तो उनको भी आपको कवर करना है, तो छोटी छोटी क्लासेस से करते रहते हैं, नोटिफिकेशन आने के बाद प्रॉपर करेंगे। और रोज अगर आप अभी से आप पाँच पाँच, आप खुद सोचो ना, 53 क्लास हो चुकी है, तो रोज अगर आप पाँच पाँच क्वेश्चन करो तो 250 क्वेश्चन तो अब तक सॉल्व हो चुके हैं। 250 क्वेश्चन कम नहीं होते हैं, 250 क्वेश्चन कम नहीं होते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर आपसे कल मैं मिलता हूँ डे 54 में। तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें आपको 100% देना पड़ेगा, तभी वो एग्जाम क्वालिफाई होगा, ठीक है। Thank you so much for watching, bye bye and take care.